Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं क्लास टेंथ में चैप्टर सिक्स rajasthan के प्रमुख दुर्ग, मंदिर, स्थापत्य और हवेलियाँ। तो आज हम पढ़ेंगे हवेलियाँ, मंदिर और दुर्ग हम पढ़ चुके हैं लास्ट वीडियो में। ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, आप लोगों का पढ़ना बहुत जरूरी है। चाहे आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, आज नहीं तो कल आपको ये बुक्स जो है वो पढ़नी ही पड़ेंगी। तो बेहतर है कि आप लोग अभी ही इन्हें पढ़ लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हवेली स्थापत्य। rajasthan के नगरों में सामंत और सेठों ने भव्य हवेलियाँ बनवाई। जयपुर की हवेली परंपरा इतनी प्रसिद्ध हुई कि बाद में शेखावटी के धनिकों ने अपने अपने गांव में विशाल हवेलियाँ बनवाने की परंपरा की नींव डाली। तो ये परंपरा जो है वो जयपुर से ही चली आई। जयपुर की हवेली परंपरा जो है वह मशहूर है, प्रसिद्ध हुई। रामगढ़, नवलगढ़, फतेहपुर, मुकुंदगढ़, मंडावा, पिलानी, सरदार शहर, रतनगढ़, लक्ष्मणगढ़ आदि कस्बों में विशाल हवेलियां बनना प्रारंभ हो गई। तो देखिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो नाम आते हैं जिनको आपको याद रखना होता है कि जैसलमेर की सालम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली, पटवों की हवेली, ये दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं। ठीक है, किसके कारण प्रसिद्ध हैं ये? ये पत्थर की जाली एवं कटाई के कारण आज दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं। इसी प्रकार वंशी पत्थर की बनी करौली, भरतपुर, कोटा की हवेलियाँ भी अपनी कलात्मक संगत राशि के कारण अद्भुत हैं। बाद के वैष्णव मंदिर में हवेली शैली के आधार पर बने, इसलिए विशाल हवेलियाँ मंदिरों के रूप में आज जगह-जगह दिखाई देती हैं। बीकानेर के प्रसिद्ध बच्छावतों की हवेली सोलहवीं सदी के उत्तरार्ध में कर्ण सिंह बच्छावत द्वारा बनवाई गई। इसके अलावा बीकानेर में मोहता, मूंदड़ा और रामपुरिया आदि की हवेलियाँ अपने शिल्प वैभव के कारण विख्यात हैं। बीकानेर की हवेलियाँ लाल पत्थर से बनी हैं। इनकी सजावट में मुगल, किशनगढ़ और यूरोपीय चित्रशैली प्रयुक्त की गई है। तो जैसलमेर में हमने देखा कौन कौन सी हवेली, सालम सिंह की हवेली, पटवों की हवेली और इसके अलावा हमने एक और देखा कौन सी, नथमल की हवेली, दुनिया भर में प्रसिद्ध है। और वहीं बीकानेर की बात करें तो यहाँ बच्छावतों की हवेली, मोहता, मूंगता और रामपुरिया, ये हवेलियाँ जो हैं यह शिल्प वैभव के कारण विख्यात हैं। और ये हवेलियाँ जो है वह लाल पत्थर से बनी हुई हैं। तो ये देखिए, ये है मंडावा हवेली जो कहाँ है, बीकानेर में। ठीक है, इसको बहुत अच्छे से देख लीजिए कि इनकी सजावट में मुगल चित्र शैली भी है, किशनगढ़ शैली भी है और यूरोपीय चित्र शैली जो है वह यहाँ दिखाई देती है। इनके जो बाहर देखिए सजावट जो है वह होती है, तो ये देखने ही बनती है।
शेखावटी की हवेलियाँ अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं। नवलगढ़ की हवेलियों में रूप विनाश भगत, जालान, पोतदार और भगेरिया की हवेलियाँ प्रसिद्ध हैं। बिसाऊ जो झुंझुनू में है, यहाँ नाथूराम पोद्दार की हवेली, सेठ जयदयाल कोटिया की, सीताराम सिंगतिया की हवेली विख्यात है। डूंडो जो झुंझुनू में ही है, इसमें सेठ लालचंद गोयनका, मुकुंदगढ़ झुंझुनू में सेठ राधा कृष्ण एवं केसर देव कानेडिया की हवेलियाँ चिड़ावा झुंझुनू में है, बागड़िया की हवेलियाँ महनसर जो झुंझुनू में है, यहाँ सोने चांदी की हवेली, श्री माधोपुर में सीकर में पंसारी की हवेली सुप्रसिद्ध है। लक्ष्मणगढ़ जो सीकर में है, इसकी चार चौक की हवेली और चेताराम की हवेली भी दर्शनीय है। तो पूरा ही पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर ये लाइन भी इंपॉर्टेंट है कि शेखावटी की हवेलियाँ जो है वो प्रसिद्ध हैं अपने भित्ति चित्रों के लिए, ठीक है। नवलगढ़ की हवेलियों के रूप निवास भगत जालान पोद्दार बगेरिया ये प्रसिद्ध हैं। वहीं झुंझुनू में देखिए बिसाऊ, डूंडलोद और मुकुंदगढ़ ये भी झुंझुनू में है। तो यहाँ की जो हवेलियाँ हैं वह भी चिड़ावा और महनसर, ये सभी हवेलियाँ झुंझुनू में हैं जो कि बहुत प्रसिद्ध हैं। वहीं पर श्री माधोपुर जो सीकर में, यहाँ पर पंसारी की हवेली सुप्रसिद्ध है और लक्ष्मणगढ़ की चार चौक की हवेली, चेतराम की हवेली भी प्रसिद्ध है। सीकर में गौरी लाल बियाड़ी की हवेली, रामगढ़ में ताराचंद रुइया की हवेली, फतेहपुर में नंदलाल देवड़ा की हवेली, यह भी अपनी भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। चूरू की हवेलियों में मालजी का कमरा, रामनिवास गोयनका की हवेली और मंत्रियों की हवेली इत्यादि विख्यात है। जोधपुर में बड़े मियाँ की हवेली, पोकरण की हवेली, राखी हवेली, टोंक की सुनहरी कोठी, उदयपुर में बागोर की हवेली, जयपुर में नाटड़ियों की हवेली, रत्नाकर पुंडरी की हवेली, पुरोहित प्रताप नारायण जी की हवेली आदि इत्यादि में आदि जो हवेलियाँ हैं इनमें स्थापत्य के विभिन्न रूप दिखाई देते हैं, ठीक है। तो जो इम्पोर्टेंट हवेलियाँ हैं इनके नाम तो आप याद ही रखिएगा, जिसमें जैसलमेर की जो हवेलियाँ हैं वो बहुत ज्यादा ही इम्पोर्टेंट हैं। अगला है छतरियाँ, मकबरे और दरगाह। तो देखिए आप बिल्कुल परेशान ना हो कि हवेलियाँ कैसे याद रखेंगे। क्वेश्चन आंसर सीरीज में एक एक लाइन जब आएगी तो वहाँ आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और याद भी हो जाएँगी। छतरियाँ, मकबरे और दरगाह। मृत्यु के बाद स्मृति चिन्ह बनाने की परंपरा बहुत पुरानी है। rajasthan के शासक श्रेष्ठी वर्ग जो अमीर लोग हैं, उनकी मृत्यु के बाद उनकी याद में स्थापत्य की दृष्टि से विशिष्ट स्मारक बनाए गए, जिन्हें क्या कहते हैं? छतरियाँ कहते हैं, देवल कहते हैं। स्थापत्य कला एवं भवन निर्माण की दृष्टि से स्मारक बड़े महत्वपूर्ण हैं। जयपुर का गैटोर, जोधपुर का जसवंत धड़ा, कोटा का छत्र विलास बाग, जैसलमेर का बड़ा बाग, ये प्रमुख हैं, ठीक है। तो ये तीनों जो है वो भी आप याद रखिएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट लाइन है कि छतरियों को देवल भी कहा जाता है। छोटा सा शब्द है लेकिन एग्जाम में आपके ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही इजी आ जाते हैं, तो वहां कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि हम तो किनको रटते हैं, हम बहुत हार्ड क्वेश्चन जो होते हैं उनको ही केवल रटते हैं। छतरियां मुगल और राजपूत कला का सुंदर समन्वय प्रदर्शित करती है। अलवर में मूसी रानी की छतरी, फतेह गुंबद करौली में गोपाल सिंह की छतरी, बूंदी में चौरासी खंभों की छतरी, रामगढ़ में सेठों की छतरी, बीकानेर में राव कल्याणमल की छतरी, गैटोर में ईश्वर सिंह की छतरी, जोधपुर में जसवंत सिंह का धड़ा, जैसलमेर में राजाओं और पाली वालों की छतरियां स्थापत्य विलक्षण हैं। तो बिल्कुल कुछ भी यहाँ पर नया नहीं है, सब कुछ हम पहले से ही याद किए हुए हैं कि अलवर में मूसी रानी की छतरी, करौली में गोपाल सिंह की छतरी, बूंदी में चौरासी खंभों की छतरी, रामगढ़ में सेठों की छतरी, बीकानेर में राव कल्याणमल की छतरी, ठीक है, जोधपुर में जसवंत सिंह का धड़ा, ये सभी छतरियां महत्वपूर्ण हैं। सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जो कहाँ है? अजमेर में। हमीदुद्दीन नागौरी की दरगाह जो कहाँ है? नागौर में। लोगों की आस्था का केंद्र होने के साथ साथ स्थापत्य के बेजोड़ नमूने हैं। दीवान शाह की दरगाह कपासन में, मिट्ठे शाह की दरगाह गागरोन में, शक्कर पीर बाबा की दरगाह नरहन में, अब्दुल पीर की मजार भवानपुरा में, मीरा साहब की दरगाह बूंदी में, ख्वाजा फखरुद्दीन की दरगाह सरवाड़ में, अब्दुल्ला खां का मकबरा अजमेर आदि हिंदू मुस्लिम स्थापत्य कला के समन्वय के प्रतीक हैं। तो देखिए इतना ज्यादा डीप में आपके एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन हाँ यदि आप आरएएस की तैयारी कर रहे हो, फ़र्स्ट ग्रेड की कर रहे हो, तो वहां आपको ये सभी याद करने ही होंगे, ठीक है। तो यदि आप तैयारी कर रहे हो तो आप इनको ध्यान में रखिएगा, नोट करिएगा। अगला है जल स्थापत्य। rajasthan का एक बड़ा हिस्सा रेतीला है, सभी जानते हैं, इसके बावजूद भी यहाँ जल स्थापत्य का भी विकास हुआ, ठीक है। तो यहाँ हम थोड़ा सा देखेंगे कुएं, कुंड, बावड़ियां, टांके। यहाँ जल स्थापत्य की पहचान है, जहाँ पानी को क्या किया जाता है, स्टोर किया जाता है, क्योंकि rajasthan क्या है, एक रेतीला इलाका है, यहाँ पर जल की कमी होती है, तो अनेक अनेक नए नए तरीके अपनाए जाते हैं। कुआं rajasthan में उपयोगी जल स्रोत है। बांदी कुई का नाम तो बांदी अर्थात दासी द्वारा बनवाए कुएं के नाम पर ही रखा गया, ठीक है, बांदी कुई। बाटाड़ू गांव में आधुनिक पाषाण कला से बना संगमरमर का कुआं दर्शनीय है। अब देखिए बाटाड़ू गांव जो बाड़मेर में है, यहाँ पर आधुनिक पाषाण काल से बना संगमरमर का कुआं दर्शनीय है। टांके जल स्थापत्य के महत्वपूर्ण उदाहरण हैं। अब कई लोगों को नहीं पता होगा टांके क्या होते हैं, बावड़ियां क्या होती हैं, क्योंकि जो rajasthan के बच्चे हैं उनको तो पता है, लेकिन जो अदर स्टेट के बच्चे हैं उन्हें नहीं पता होता है। तो ध्यान से आप लोग पढ़िए, देखिए। टांके जल स्थापत्य के महत्वपूर्ण उदाहरण हैं, इनमें बरसाती पानी इकट्ठा इकट्ठा किया जाता है।
टांकों के अच्छे नमूने किलों में मिलते हैं, जिनमें जयपुर का जयगढ़ किला है, जहाँ क्या है, टांके हैं। ये टांके मध्यकालीन सिविल इंजीनियर के उत्तम प्रमाण हैं। तो यहाँ पर केवल इतना ही याद रखना है कि टांके जो हैं जल स्थापत्य का महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है। यहाँ बरसाती पानी जो है वो इकट्ठा करने के लिए इसे प्रयोग में लिया जाता है, ठीक है। बरसात का जो पानी होता है वो यहाँ पर भरा जाता है। rajasthan के जनजीवन में बावड़ियां भी बहुत महत्वपूर्ण हैं। इनके निर्माण में उपयोगिता के साथ ही सौंदर्य का विशेष ध्यान रखा जाता है। ये राज परिवार के सदस्य मुख्यतः रानियां, राजमाताएं, श्रेष्ठी वर्ग इत्यादि द्वारा बनवाई जाती है। इनके निर्माण से संबंधित सूचनाएं भी शिलालेखों पर अंकित की जाती है, जिनसे निर्माता और कारीगरों की जानकारी प्राप्त होती है कि किसने ये बावड़ी जो है वह बनवाई है, ठीक है, किसके समय की है, कौन से राजा थे, रानियां थी, तो उनके राज परिवारों का उल्लेख जो है वह बावड़ियों में सुंदर तरीके से किया जाता है। बांदीकुई के निकट बनी आभानेरी की चांद बावड़ी, ठीक है, राज्य की सबसे कलात्मक बावड़ी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आभानेरी की चांद बावड़ी कहाँ है? बांदीकुई में। मान्यता है कि किसी चांद नामक राजा ने इसे बनवाया, क्योंकि वहां पर अंकित होगा, वहां पर निर्माता कारीगर जो है वह अंकित किया गया होगा शिलालेखों पर। मेवाड़ महाराणा राज सिंह की पत्नी रानी राम रसदे ने उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण करवाया। डूंगरपुर के निकट स्थित प्रसिद्ध नौलखा बावड़ी महारावल आसकरण की पत्नी प्रीमल देवी ने बनवाई। बूंदी में स्थित रानी जी की बावड़ी का निर्माण बूंदी के शासक अनिरुद्ध सिंह की पत्नी नाथावत ने 1699 ईस्वी में करवाई, ठीक है। तो ये भी याद रखना है कि जो उदयपुर में त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण जो है वह किसने करवाया? वह मेवाड़ के महाराणा राज सिंह की पत्नी रानी राज रसदे ने करवाया। डूंगरपुर के निकट स्थित प्रसिद्ध जो नौलखा बावड़ी है वह आसकरण की पत्नी प्रीमल देवी ने करवाया। और वहीं बूंदी में रानी जी की बावड़ी है, बूंदी के शासक अनिरुद्ध सिंह की पत्नी ने करवाया नाथावत ने 1699 ईस्वी में। rajasthan के दक्षिण पश्चिम भागों में बड़े बड़े तालाब भी रहे हैं जो अपने प्रकार के स्थापत्य पर रोशनी डालते हैं। चूंकि ये भाग अधिकांश पहाड़ी है, अतः वहां दो पहाड़ों के बीच के स्थान को रोककर धूल और पत्थरों का बांध बना दिया जाता है। बांध को आगे से सीढ़ियों से तालाब तक जोड़ दिया जाता है और बांध पक्का बनाया जाता था। इसके नीचे कुछ वृक्षों की पंक्तियां लगा दी जाती थी, उन्हें पक्के बांध से जोड़ दिया जाता था। इस प्रकार के बांधों में पिछोला उदयपुर में है, गेब सागर डूंगरपुर में, राजसमंद राजनगर में और जयसमंद डेबर ये प्रसिद्ध हैं। इनके निर्माण में यही पद्धति 11वीं और 17वीं सदी तक काम में ली गई। इन बांधों में राजसमंद का बांध जो है वो विशिष्ट है। इसे दुष्काल से पीड़ित जनता को राहत देने के लिए बनाया गया। इस बांध पर नौ चौकी नामक तीन तीन भाग वाली तीन छतरियां बनाई गई, जो तक्षण कला की दृष्टि से अनुपम है।
तो इसी के साथ ही आपका ये जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है, जिसमें दुर्ग पढ़े हमने, हवेलियाँ पढ़ी हमने, मंदिर पढ़े, इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इतना आप याद कर लेंगे आपके एग्जाम के लिए बिल्कुल काफी है। अब है बहुचयनात्मक प्रश्न, किस दुर्ग के लिए कहा गया है कि यह दुर्ग बख्तरबंद है? तो फटाफट से आंसर जो है अब आपको लगाना है। हर बार मैं ही आपके आंसर देती हूँ, आप लोग आंसर लगाइएगा। चैप्टर को यदि आपने बहुत अच्छे से देखा है, किसी के भी आंसर मैं आज नहीं देने वाली हूँ, आज आपको मैं होमवर्क ही देती हूँ। किस दुर्ग के लिए कहा गया है कि यह दुर्ग बख्तरबंद है? रणथंभौर, नाहरगढ़, सिवाड़ा या तारागढ़। एक जैसे नौ महल किस किले में बने हुए हैं? तो सोचिए आपका एग्जाम चल रहा है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हैं। तो एक जैसे नौ महल किस किले में बने हैं? नाहरगढ़ में, तारागढ़ में, चित्तौड़गढ़ में या गागरोन में। अकबर का दुर्ग कहाँ स्थित है? ठीक है, तो अकबर जो है वो कहाँ गए थे? अजमेर, जयपुर, बीकानेर, चित्तौड़गढ़। तो आपको आंसर लगाना है। हर्षद माता मंदिर कहाँ पर स्थित है? आभानेरी में, पुष्कर में, सालासर में या माउंट आबू में? ये सभी क्वेश्चन के आंसर देंगे आप। अति लघुत्तरात्मक लघुत्तरात्मक प्रश्न, देखिए rajasthan के उन दुर्गों के नाम लिखिए जिन्हें वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया है, क्योंकि इसमें से एक आ, ये जो क्वेश्चन है ये आपके अभी स्टेनोग्राफर का जो हुआ था लास्ट में, तो उसमें ही पूछा गया था ये वाला क्वेश्चन। ठीक है, वहां पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट की जो जिसमें से तीन जो दुर्ग थे वो दिए गए थे, एक नहीं था। तो सोचिए इसमें से कौन सा होगा। चित्तौड़गढ़ का दुर्ग किस पठार पर स्थित है? कुंभलगढ़ का दुर्ग के प्रमुख शिल्पी कौन है? सुदर्शनगढ़ किस किले का दूसरा नाम है? तारागढ़ नामक दुर्ग किन दो स्थानों पर स्थित है? किस दुर्ग को rajasthan का वेल्लोर कहा जाता है? सास बहू सहस्त्र बाहु किस स्थान पर स्थित है ये मंदिर? बच्छावतों की हवेली किस शहर में स्थित है? देखिए हवेलियों से संबंधित प्रश्न जो है वो आपके कभी कभार आ जाते हैं। ठीक है, तो आप लोग इतना ज्यादा हवेलियों में इतना ज्यादा परेशान ना होइएगा, बाकी आपको दुर्ग और मंदिर जो है वो तो याद ही करने हैं। नेक्स्ट है कि सुमेलित करिए, गोपाल सिंह की छतरी जो है वह कहाँ है? मूसी महारानी की छतरी जो है वो कहाँ है? ईश्वरी सिंह की छतरी जो है वो कहाँ है? जसवंत जी का झड़ा जो है वो कहाँ है? ये सब कौन बताएगा? आप बताओगे। नौ क्वेश्चन अति लघुत्तरात्मक में, चार क्वेश्चन बहुचयनात्मक में। ठीक है, आपको बताने हैं, ये आपके लिए होमवर्क है। देखते हैं क्वेश्चन आंसर जो है वो मैं ही करवाती हूँ, आप लोग कितना करके आते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.